यार JavaScript का ये इंटरव्यू का क्वेश्चन बहुत ही कॉमन है और बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है, और बहुत बच्चे फंसते हैं इसमें, ठीक। तो यार देखो सिंपल सा आपको array दिया जाता है, array में बहुत सारे string होते हैं, ठीक है। अब strings में क्या है कि strings में जो कुछ strings है जो रिपीट होते हैं कई बार, ठीक है। जैसे मैट है, मैट दो बार रिपीट हो गया, ये जो राज है, राज एक बार भी रिपीट नहीं हुआ, कैट है, कैट मेरा तीन बार रिपीट हो गया, ठीक। तो आपको बेसिकली एक आउटपुट देना होता है इस टाइप का, ठीक है। तो आपको एक function बनाना है जो कि इस टाइप का आउटपुट दे, जिसमें कि पहले हमारे की string होना चाहिए, एक ऑब्जेक्ट होना चाहिए इसमें काउंट नाम का एक की है, ठीक है, और उसके आगे उसका नंबर होना चाहिए कि ये जो मान लो वी आई के कितनी बार रिपीट हुआ है, ठीक है, या फिर एक कैट है कितनी बार रिपीट हुआ है। तो चलो यार सबसे पहले हम यहाँ एक function बनाते हैं और मान लो function का नाम मैं देना चाहता हूँ findCount, राइट। और इसके अंदर बेसिकली एक array पास होगा, सीधी सी बात है। तो हम इसे array मान लो यहाँ से पास हो रहा है, फिर जो भी यहाँ से array पास होगा ना उसमें हम एक फॉर ईच लूप लगाएंगे। अब बेसिकली मेरे को क्या चाहिए, एक ऑब्जेक्ट चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ एक ब्लैंक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ। अभी जो array पे फॉर ईच लग रहा है, इससे क्या होगा कि यार हर बार ये पहली बार इस एलिमेंट को पकड़ेगा, दूसरी बार इसको, तीसरी बार इसको, चौथी बार इसको, है ना। तो ये सारे वैल्यू किस में आएंगे, एक एक बार करके इस एलिमेंट के अंदर आएंगे, ठीक है। तो मैं ये चेक करता हूँ कि क्या इस ऑब्जेक्ट के अंदर ये एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, ठीक है, ठीक है। और अगर करता है तो भाई करता है तो हम क्या करेंगे, देखो हमारा स्ट्रक्चर क्या था कि भाई अब ये जो मेरा की है इसमें एक ऑब्जेक्ट सेव और इसके ऑब्जेक्ट के अंदर एक काउंट नाम का की है, राइट। तो मैं यहाँ बोलूँगा कि ठीक है, इस सबसे पहले तो इस एलिमेंट को टारगेट करते हैं और उसके अंदर जो काउंट नाम का की है ना, ठीक है, उसको क्या करो आप एक बढ़ा दो, ठीक है। तो मैं लिखूंगा plus equals to one. Else हम क्या करेंगे कि जो ऑब्जेक्ट है, अब एल्स मतलब क्या कि या तो पहले एग्जिस्ट करता है इस ऑब्जेक्ट के अंदर एक की, ठीक है, और अगर एग्जिस्ट नहीं करता तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस ऑब्जेक्ट के अंदर की डालना पड़ेगा, ठीक है। तो हम बोलेंगे कि ठीक है यार, तो फिर एक काम करो ना, फिर इसके अंदर एक की डाल दो और इस की में एक ऑब्जेक्ट सेव करा दो और इसमें काउंट नाम की होनी चाहिए जिसकी वैल्यू होनी चाहिए वन, ठीक है। अभी वन क्यों, क्योंकि अभी एग्जिस्ट नहीं करता, इसका मतलब ये मान लो वी आई कभी एक बार भी नहीं आया है ना, एक बार भी नहीं आया तो ये क्या करेगा, एक वी आई के नाम का एक एलिमेंट क्रिएट कर देगा इसके अंदर, एक की क्रिएट कर देगा और उसमें एक ऑब्जेक्ट सेव कराएगा और ऑब्जेक्ट में जो काउंट है उसकी वैल्यू वन करा देगा, ठीक है। बट यही जब वी आई के अगली बार आएगा, ठीक, तो ये बेसिकली यहाँ चेक करेगा क्या एग्जिस्ट करता है, हाँ भाई करता है, तो क्या करेगा, काउंट की वैल्यू को जो भी इसकी पहली वैल्यू थी, मान लो वन थी, तो इसको बढ़ा के टू कर देगा। फाइनली जब मेरा सारा काम हो गया, ये फॉर का पूरा का पूरा फॉर ईच लूप चल गया, तो मैं अपने यहाँ इस ऑब्जेक्ट को कंसोल करा लूँगा, ठीक, कंसोल करा दूंगा, रिटर्न करा दूंगा, जो मर्जी, ठीक है। तो रन करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, मेरे को लिखना पड़ेगा नोड इंडेक्स डॉट जे एस, ठीक है, और इंडेक्स डॉट जे एस मेरी फाइल का नाम है, ठीक। तो जैसे मैंने लिखा, अभी आप देखोगे तो यहाँ कुछ नहीं हुआ, क्यों, क्योंकि यार मैंने अभी तक function को तो कॉल ही नहीं किया, ठीक है। तो मैं findCount नाम के function को भी तो कॉल करना पड़ेगा, findCount नाम के function को कॉल करा रहा हूँ, इसमें array पास कर दे रहा हूँ, ठीक है। इसको सेव कराता हूँ, दोबारा से जाता हूँ, रन कराता हूँ और फिर देखते हैं कि अभी क्या होता है। अभी देखो मेरे पास ये ऑब्जेक्ट प्रिंट होके आ गया, जिसमें मेरे को बता रहा है विकास जो नाम का string है वो एक बार आया है, कैट नाम का string तीन बार आया है, राज नाम का एक बार आया है, मैट नाम का दो बार आया है। तो कैट नाम को चेक कर लेते हैं क्या तीन बार है, तो यहाँ अगर हम देखें तो कैट नाम का हाँ भाई तीन बार है, मैट नाम का दो बार है, बिल्कुल सही है, ठीक है, और विकास नाम का एक बार होना चाहिए तो हाँ भाई एक बार ही है, राइट। तो इस तरीके से बेसिकली हम यार इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।